गाइस बस एक चीज़ बताना चाहूँगा, मैं ये एक क्लिप ऐड कर रहा हूँ। एक्चुअली मैंने पूरा लेक्चर रिकॉर्ड कर लिया था, लेकिन उसमें एक छोटी सी मिस्टेक हो गई थी। उसमें मिस्टेक ये थी ना कि आ, मैंने ये बोला है कि जब स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया तो 16 राज्य और 6 स्टेट्स बनाए गए। नहीं, 14 राज्य और 6 स्टेट्स बनाए गए, 14 states. Actually state reorganisation act ने आ, ये रिकमेंडेशन दिया था कि 16 राज्य, 1955 में जब स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया तो कमेटी ने बोला था कि 16 राज्य और 3 यूनियन टेरिटरीज बनाई बनानी चाहिए, लेकिन बाद में यह हुआ कि 14 राज्य और 6 यूनियन टेरिटरीज बनाइए। तो इसमें बस दोस्तों जो मैंने बोला है ना 16 राज्य, वो रिकमेंडेशन थे। सरकार ने स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के बाद, क्योंकि पूरे राज्यों को part A, part B, part C, part D में डिवाइड किया गया था जब भारत आजाद हुआ, उसके बाद स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के बाद सरकार ने पूरे भारत को 14 राज्य, ध्यान दीजिएगा, 14 राज्य और 6 यूनियन टेरिटरीज में बांटा। तो बस ये करेक्शन मैं करना चाहूंगा, क्योंकि कई जगह मैंने ये बोल दिया है गलती से कि 16 राज्य और छह यूनियन टेरिटरीज, ठीक है। तो वो बस 16 और 14 का थोड़ा सा डिफरेंस हो गया। मैंने अभी देखा, जब मैंने अभी दोबारा सुना, मैंने कहा अरे यार ये तो मिस्टेक हो गई। तो ये चीज है, इसीलिए ये क्लिप मैं ऐड कर रहा हूँ। आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों हम बात करेंगे आज India after independence. देखिए हमने हिस्ट्री पूरी लगभग कंप्लीट ही कर ली है, तो इसमें एंशिएंट, मेडाइवल, मॉडर्न पूरी कंप्लीट हो गई, देन आर्ट एंड कल्चर शुरू हो गया है, वर्ल्ड हिस्ट्री तो ऑलरेडी कंप्लीटेड है ही। तो अभी हम शुरू करने वाले हैं India after independence, ठीक है। तो ये जो सेगमेंट है 1947 के बाद से ऐसा सच इतने सवाल नहीं पूछे जाते, जो भी पूछे जाते हैं वो इकॉनमी या पॉलिटी से पूछे जाते हैं, तो वो मैंने ऑलरेडी कवर कर दी है। इकॉनमी, पॉलिटी, एम लक्ष्मीकांत, वो सब चीज़ें कवर्ड हैं, तो वो आप ऑलरेडी देख सकते हैं। तो इसको मैं 5 लेक्चर्स में कवर करने की कोशिश करूंगा, डेफिनेटली लेक्चर्स बड़े-बड़े होंगे। तो हम शुरू करते हैं। तो अभी हम बात करेंगे 1947 से लेकर 1960 तक या 64 तक आप कह सकते हैं, जवाहरलाल नेहरू के डेथ तक क्या हुआ इस समय। आ, दो वॉर हुए बहुत इंपॉर्टेंट, 1962-65, तो उसको भी हम देखते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए अभी तक हमने मॉडर्न हिस्ट्री खत्म कर ली, तो हमने ये देखा कि 1947 में भारत आजाद हो गया। भारत आजाद तो हो गया, लेकिन क्या ये सब कुछ इतना आसान था? बिल्कुल नहीं, ये बहुत ज्यादा मुश्किल था। तो फिर हम ये देखते हैं कि पार्टीशन ऑफ india होता है, भारत का बंटवारा हो गया, एक तरफ पाकिस्तान, एक तरफ भारत। लोग इधर पंजाब, जो पाकिस्तान का पंजाब है, वहां से भारत आ रहे थे, भारत से पाकिस्तान जा रहे थे, बहुत कत्लेआम हुआ। एक साल तक ये पूरा का पूरा कत्लेआम चला है और उसके बाद फिर ये रुका है, तो बहुत बुरी हालत हुई। लेकिन सबसे बड़ी बात यह थी कि भारत की जो 565 रियासतें हैं उनको कैसे हमें देखते हैं कि इंटीग्रेट किया जाए। ये एक बहुत बड़ी दिक्कत थी। जब भारत आज़ाद हुआ तो भारत अलग बन गया। आपको बता दूं कि भारत का जो संविधान है वो 1950 में बना था, मतलब 1949 में वैसे बन गया था, और पाकिस्तान को 1956 में, पाकिस्तान के संविधान बनने में वक्त लग गया था। तो अब बात यह थी कि भारत कैसे इन राज्यों को इंटीग्रेट करे, तो बड़ा मुश्किल था। तो उस समय जो होम मिनिस्टर थे वो वल्लभ भाई पटेल थे, और वल्लभ भाई पटेल उस समय डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर भी थे, Jawaharlal Nehru first prime minister. तो वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल को ये जो है वो पूरी दारोमदार जो है वो दिया गया, पूरी जिम्मेदारी दी गई। अब इनके साथ मेनन जो कि सेक्रेटरी थे, उन्होंने भी कमाल का काम किया। तो हम ये देखते हैं कि वल्लभ भाई पटेल, जवाहरलाल नेहरू सबने भारत को एक करने की जद्दोजहद शुरू कर दी। देखिए, ब्रिटिश प्रोविंसेस तो 11 थी, वो तो ऑटोमेटिकली ही भारत में आ गए, लेकिन प्रिंसली स्टेट को ये ऑफर था ना कि या तो आप पाकिस्तान को ज्वाइन कर लो या भारत को ज्वाइन कर लो या फिर आप आजाद हो जाओ। तो सबसे बड़ी दिक्कत ये थी। अब 1948, जनवरी 1948 महात्मा गांधी का भी देहांत हो गया, तो महात्मा गांधी भी छोड़ के चले गए। अब सवाल यह है कि किस तरीके से हम भारत को एक करें। यहां पे दोस्तों ज्यादातर प्रिंसली स्टेट्स मान गए। ये आप देख सकते हैं, ये कैबिनेट है, ठीक है। अभी हम फर्स्ट कैबिनेट की बात करेंगे, बिल्कुल बात करेंगे। और ये तो वीर सावरकर और बाकी सब के सब आप देख ही सकते हैं कि ये तो बैठे हुए हैं, खैर ये तो तो अगर हम बात करते हैं तो पार्टीशन, और सबसे पहले तो पार्टीशन हुआ, ठीक है। तो 35 लाख जो हिंदू सिख हैं, west Punjab, north west frontier, Balochistan, ये सब भारत आए। और उसके बाद फिर बहुत दिक्कत हुई दोस्तों। पार्टीशन ऑफ india पे मैंने पूरा लेक्चर लिया हुआ है। जब भारत आज़ादी मना रहा था तो गांधी जी, क्योंकि बंगाल में दंगे हुए थे तो गांधी जी बंगाल में थे, अनशन कर रहे थे, है ना, वहां पे धरने पे बैठ गए कि जब तक दंगा नहीं रुकेगा तब तक मैं वापस नहीं जाऊंगा। दंगा रुक भी गया। तो ये हिसाब किताब थी। फिर उसके बाद 30 जनवरी 1948 को जो असैसिनेशन हुआ नाथूराम गोडसे द्वारा, जिसको लगता था कि मोहन गांधी, मोहनदास करमचंद गांधी जो है वो रिस्पॉन्सिबल है पार्टीशन के, और उसके बाद फिर नाथूराम गोडसे को फांसी दी गई, 3 गोलियां मारी थी गांधी जी को। फिर दिक्कतें बहुत ज़्यादा हो गई। 1949 में आप समझिए कि 10 लाख से ज़्यादा रिफ्यूजीज जो हैं वो इधर बंगाल में, क्योंकि बंगाल का भी बंटवारा हो गया था, एक तरफ वेस्ट बंगाल था और एक तरफ आज का बांग्लादेश। भाई पाकिस्तान मतलब मुस्लिम मेजॉरिटी एरियाज जो हैं वो एक साइड हो गए थे और बाकी हिंदू एक साइड हो गए थे, ठीक है। तो ये हिसाब किताब रहा।
उसके बाद फिर लियाकत अली खान को बुलाया। लियाकत अली खान को जब उस समय बुलाया गया तो प्रधानमंत्री नेहरू और सरदार पटेल ने ये फिर एग्रीमेंट इनके साथ साइन किया कि भाई देखो हमको माइनॉरिटी कमीशन बनानी पड़ेगी और माइनॉरिटीज़ को प्रोटेक्ट करना पड़ेगा, वरना तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। लेकिन दोस्तों जो प्रिंसली स्टेट का इंटीग्रेशन था वो फंदा बना रहा। अब देखिए सारे के सारे प्रिंसली स्टेट्स ने भारत को ही ज्वाइन करना शुरू सही समझा है ना, लेकिन इसमें चार जो स्टेट्स थी वो बड़ी, उन्होंने बड़ी दिक्कत की। एक थी त्रावणकोर, ठीक है, दूसरी थी जूनागढ़, तीसरी आपकी कश्मीर, कश्मीर का तो फिर मुद्दा बहुत ही ज्यादा खतरनाक रहा, और उसके बाद फिर हैदराबाद, ठीक है। अब हैदराबाद उस समय का सबसे अमीर राज्य था, ठीक है ना। हैदराबाद उस समय का पूरी दुनिया में सबसे अमीर राज्य था, मतलब हैदराबाद से अमीर कोई था ही नहीं, ये हिसाब किताब। तो अब हैदराबाद, कश्मीर, फिर उसके बाद जूनागढ़ और त्रावणकोर को कैसे मिलाया जाए। अच्छा, भोपाल के भी राजा की दिक्कत हुई, लेकिन भोपाल के राजा ने भी अल्टीमेटली भारत को ही चुनना शुरू किया। जयपुर, यहाँ पे जो जोधपुर के राजा थे, ठीक है, वहां पे उनको बहुत ज्यादा दिक्कत हुई, वो भी पाकिस्तान के साथ, उन्होंने मीटिंग भी की थी मोहम्मद अली जिन्ना के साथ, लेकिन फिर भी उनको मना लिया गया और वो भारत में ही शामिल हुए, है ना। देखिए यहाँ पे कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी थी सरदार वल्लभ भाई पटेल की। पहले वो गाजर देते थे कि आ जाओ तुम बेटा हमारे बच्चे जैसे हो, तुम्हारे पिताजी ने हमारे साथ काम किया था, ज्वाइन कर लो भारत को। और अगर वो नहीं मानता था तो फिर वो डंडा लेके पीछे पड़ते थे। बहुत ही शानदार तरीके से चीजों को यहां पे मैनेज किया था, ठीक है। त्रावणकोर की दिक्कत बहुत ज्यादा थी, लेकिन एक बार क्या हुआ था, देखिए ये सब हिंदू मेजोरिटी स्टेट्स थे त्रावणकोर, तो त्रावणकोर के राजा के ऊपर बम से हमला हो गया, तो उन्होंने बोला कि भाई यहाँ पे जो लोग हैं वो चाहते हैं भारत के साथ जाएं, तो उसके बाद फिर वो भारत के साथ गए। अच्छा, जूनागढ़ जो है, जूनागढ़ के राजा <laughs> अगर बात करते हैं तो जूनागढ़ के जो राजा थे वो भी पाकिस्तान के साथ जाना चाह रहे थे, ठीक है, महाबत खान, नवाब महाबत खान, और ये यही बोल रहे थे कि भाई यार हम तो जाएंगे, आ, कुछ भी हो तो पाकिस्तान के साथ ही जाएंगे, लेकिन इतना आसान थोड़ी ना है। जूनागढ़ भारत में आता है, वहां पे 80% हिंदू हैं, आप कैसे 80 टू 90% हिंदू, आप कैसे पाकिस्तान के साथ चले जाएंगे। तो उसके बाद क्या हुआ कि जूनागढ़ ने भी काफी ज्यादा दिक्कतें पैदा की, लेकिन फिर क्या हुआ कि जब अल्टीमेटम दिया, माना नहीं, तो उसके बाद फिर पूरे जूनागढ़ को घेर लिया गया, है ना, और उसके बाद फिर यहाँ पे रेफरेंडम भी करवा दिया गया। तो रेफरेंडम में फिर उसके बाद वोटिंग जो है वो भारत के पक्ष में हुई, तो जूनागढ़ जो है वो भारत के पास आ गया और महाबत खान भाग गए। महाबत खान बड़े रंगीले किस्म के इंसान थे, कुत्तों से बहुत प्यार करते थे। एक बार उनके कुत्ते की मौत हो गई, नहीं कुत्तों की शादी उन्होंने करा दी थी, तो नेशनल हॉलीडे घोषित कर दिया था, है ना।
तो ये हिसाब किताब रहा। तो जूनागढ़ और त्रावणकोर तो भारत के पास आ गए। अब उसके बाद बचा हैदराबाद। देखिए हैदराबाद का क्या हिसाब किताब था ना, देखिए यहाँ पे था क्या कि हैदराबाद के लिए लॉन्च किया गया ऑपरेशन पोलो। इसमें दो चीजें थी, एक तो था इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेशन, मतलब जो भी प्रिंसली स्टेट्स भारत में शामिल होगी उसको इस, इसे साइन करना जरूरी था। इसका मतलब यह था कि आप भारत में शामिल हो चुके हो, आप समझ रहे हो। दूसरा था stand still agreement. Stand still agreement मतलब हमको थोड़ा सा सोचने का टाइम चाहिए, ठीक है। भारत और भारत को ज्वाइन करना कि पाकिस्तान को ज्वाइन करना भी हम कंफ्यूज हैं, तो तब तक हम स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट साइन कर देते हैं। स्टैंड स्टिल मतलब वैसे ही खड़े हैं, स्टेटस को, कि हमको थोड़ा सा सोचने का टाइम चाहिए, और जब हम सोच लेंगे तो हम आपके साथ, हम आपको अपना जो है वो यहाँ पे अपना फैसला जो है वो बता देंगे। तो फिर हम ये देखते हैं कि हैदराबाद ने स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट साइन किया। अब हैदराबाद ने स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट तो साइन किया, निजाम रूल कर रहे थे, लेकिन बात यह थी कि ये जो हैदराबाद था ये लगातार पाकिस्तान को फेवर करे। भाई 20 करोड़ रुपए जो कि उस समय बहुत ज्यादा होते थे, निजाम ने पूरा पाकिस्तान को दे दिए। सरदार वल्लभ भाई पटेल का मूड खराब हो गया कि हमने तुमको एक तो रियायत दी है कि तुम थोड़ा सोच लो, और इधर से तुम जा रहे हो पाकिस्तान की गोद में। और वैसे भी हैदराबाद दोस्तों, हैदराबाद मतलब आज का पूरा का पूरा तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कुछ महाराष्ट्र का भी हिस्सा, तो ये था हैदराबाद। तो आप ये समझिए कि उस समय Hyderabad state was very very rich, और ये पूरे भारत के सेंटर में आता था, जो ज्योग्राफिकली it was not possible कि हैदराबाद जो है वो पाकिस्तान का हिस्सा बने। लेकिन पाकिस्तान चाहता था कि ना ना, हम तो हिस्सा बनाएंगे चाहे जो हो जाए, हम हिस्सा बना के ही रहेंगे, दैट्स इट. तो उस समय जो निजाम थे मीर उस्मान अली खान आसफ जाह, ठीक है, निजाम थे भाई हैदराबाद के। देखिए सरदार वल्लभ भाई पटेल ने ये सबको बोला था कि आप हमारे साथ भारत में आ जाओ और हम आपकी इज्जत करेंगे, आप जो चाहते हो वो आपको मिलेगा। और ये हुआ दोस्तों, भारत के साथ जो भी प्रिंसली स्टेट शामिल हुआ उसको वही इज्जत मिली। ये सब भाई पार्लियामेंट में चुन के आए जितने भी राजा महाराजा थे, आपको पता है ना, आज भी कितने सारे हेरिटेज होटल हैं। और उसके बाद फिर तेलंगाना अपराइजिंग हुई। तेलंगाना अपराइजिंग भी बहुत बड़ी थी इसी दौरान। तेलंगाना अपराइजिंग की बात करें तो यहाँ पे तो ये जो निजाम, मतलब वही बता रहे हैं, बहुत अमीर था। अब कासिम रिजवी, इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर है कासिम रिजवी, ठीक है। ये बहुत ही ज्यादा अकड़ में रहता था, पाकिस्तानी पॉलिटिशियन बाद में बना, पाकिस्तान भाग गया था ये।
और ये मजलिस ए इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी जो कि दिसंबर 1946 में बनाई थी और 1948 तक ये प्रेसिडेंट रहा था। और इसने रज, रजाकार बनाया था। रजाकार, ये रजाकार कौन थे? ये एक तरीके की गुंडों वाली ऑर्गेनाइजेशन थी। अच्छा, तेलंगाना अपराइजिंग के बारे में बता रहा था कि इसमें ना पेजेंट्स के पेजेंट्स ने, ये कम्युनिस्ट लेड जो यहाँ के कम्युनिस्ट थे उन्होंने अपराइजिंग की थी, ठीक है, क्योंकि पेजेंट्स की हालत बहुत ज्यादा बुरी थी, ठीक है। तो वहां पे जो उस्मान अली थे, जो निजाम थे, उसको हैंडल नहीं कर पाए थे। इसी दौरान रजाकार भी बनती है। अब रजाकार को इसीलिए बनाया गया था, 1938 में बेसिकली इसको बनाया गया था। ये लोग क्या करते थे ना, ये एक तरीके की पैरेलल आर्मी थी, ठीक है। मतलब ये समझिए कि इतने बदतमीज लोग थे, इनका काम ही था कि बस लोगों को मारो, काटो, बलात्कार करो, यही सब हिसाब किताब था, ठीक है। तो अब दोस्तों हम ये देखते हैं कि रजाकार से जो है भाई, रजाकार मिलिशिया ये इसने बना ली। अब इधर हैदराबाद जो है वो लगातार पाकिस्तान को कभी डोनेट कर रहा है, कभी दान दे रहा है, दिमाग खराब हो गया सरदार वल्लभ भाई पटेल का। तो कासिम रिजवी से मीटिंग की और स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट जो है वो एक्सपायर होता जा रहा था। तो कासिम रिजवी से मीटिंग की, तो कासिम रिजवी ने बड़े ही मतलब अकड़ू अंदाज में बोला कि भाई देखो हम तो ऐसे ही रहेंगे, सरदार वल्लभ भाई पटेल से बोल रहे हैं, तो आपको जो करना है कर लीजिए। तो वल्लभ भाई पटेल ने बोला कि ठीक है फिर हम करते हैं, इसी की तैसी तुम्हारी। तो पहले तो गाजर दी, प्यार से माने नहीं। उसके बाद 13 सितंबर 1948 को ऑपरेशन पोलो लॉन्च होता है। याद रखिएगा, operation Polo is basically associated with Hyderabad, ठीक है। और उसके बाद ऑपरेशन पोलो जब लॉन्च किया यहां पे, तो भगा भगा के मारा है यहां पे, भगा भगा के। पांच दिन के अंदर अंदर, पांच दिन के अंदर अंदर इंडियन आर्म्ड फोर्सेस ने खत्म कर दिया हैदराबाद को और कब्जा कर लिया। रजाकार्स को बहुत मारा, 2 लाख रजाकार्स थे, 2 लाख, लेकिन सबको मारा। और उसके बाद फिर हैदराबाद जो है वो भारत में आ गया, ठीक है। स्टैंड स्टिल, स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट के तेल लगाने निजाम ने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेशन साइन किया और उसके बाद बाद में पार्लियामेंट में भी चुन किया है। तो ये हिसाब किताब रहा। तो उस ऑपरेशन पोलो पे भी मैंने लेक्चर बनाया है। अब बचा कश्मीर, ठीक है। तो कश्मीर की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा थी। कश्मीर में महाराजा हरि सिंह थे और हरि सिंह बड़े टेंशन में कि भारत को ज्वाइन करे कि पाकिस्तान को ज्वाइन करे, लेकिन हरि सिंह का मानना था कि हम आजाद रहेंगे, ना ही भारत के साथ ना ही पाकिस्तान के साथ। अब पाकिस्तान का सब्र जवाब दे गया और उसने, पाकिस्तान ने पूरी प्लानिंग की। भारत ने तो बोला कि चलो ठीक है थोड़ा सोच लो, लेकिन पाकिस्तान ने पूरी प्लानिंग की कि चलो पाकिस्तान कश्मीर को हम अपने मतलब उड़ा के ले जाएंगे। तो हुआ क्या कि अक्टूबर 1947 के शुरू में पाकिस्तान ने कश्मीर को इन्वेड कर दिया, ठीक है। और जब कश्मीर को पाकिस्तान ने इन्वेड किया तो उसके बाद कश्मीर ने कश्मीर में बहुत ज्यादा कत्लेआम मचाया, बहुत ज्यादा, बहुत बड़ी दिक्कत की यहां पे पाकिस्तान ने।
ये लोग श्रीनगर तक आने ही वाले थे, लेकिन उससे पहले, श्रीनगर से थोड़ा पहले ये रुक गए और पूरे घाटी में इन्होंने बहुत लूट खसोट मचाई। इधर राजा हरि सिंह जो थे वह बड़े चिंतित। राजा हरि सिंह को पता था कि यार कश्मीर हमारे हाथ से चला जाएगा, तो फिर तुरंत उन्होंने फिर सरदार वल्लभ भाई पटेल से मीटिंग की और उसके बाद फिर यहां से इंडियन फोर्सेस गई, सोमनाथ शर्मा गए, 27 अक्टूबर 1947 में पहुंचे और उसके बाद फिर भारतीय आर्मी ने पाकिस्तानी को पीछे ढकेलना शुरू किया। अब जैसे जैसे वो पीछे ढकेल रहे थे भाई, उसी समय यूनाइटेड नेशन बना था, पीछे ढकेलते ढकेलते काफी पीछे ढकेल दिया था, ठीक है। लेकिन तभी जवाहरलाल नेहरू चले गए यूनाइटेड नेशंस, और जवाहरलाल नेहरू जब यूनाइटेड नेशंस गए तब से ये मामला यूनाइटेड नेशंस में ही अटका है। तो आज का जो कश्मीर जो है वो जो पाकिस्तान ने कब्जे में अपने लिया है उसको हम पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर बोलते हैं, और आज तक वो सिचुएशन वैसी की वैसी ही, ठीक है ना। तो ये चार प्रिंसली स्टेट्स की प्रॉब्लम हुई, लेकिन अल्टीमेटली 565 प्रिंसली स्टेट्स जो है वो भारत के पास आ गए, ठीक है। तो ये हिसाब किताब था। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल और वीपी मेनन जो कि इनके सेक्रेटरी थे, इन्होंने कमाल का काम किया, कमाल का, है ना। और उसके बाद फिर सारे के सारे स्टेट जो हैं वो भारत में आ गए। कश्मीर को स्पेशल स्टेटस दिया, आर्टिकल 370 आया, 35 ए आया और कश्मीर को स्पेशल स्टेटस दिया। उस समय कश्मीर का प्राइम मिनिस्टर, कश्मीर का सदर रियासत अलग ही होता था। खैर कश्मीर की हिस्ट्री ऑफ कश्मीर पे मैंने एक सेपरेट लेक्चर लिया है, तो आप देख लीजिएगा, ठीक है ना। तो अब हम यही देखते हैं कि उस समय फिर हम ये देखते हैं कि part A, part B, part C, part D में बांटा गया, चार पार्ट्स में बांटा गया। और 1956 में, 1956 में, ये तो आप देख ही सकते हैं, ये सब मैंने आपको बता दिया, ठीक है। 1990 ये जूनागढ़ कैसे हुआ, हैदराबाद कैसे आया, ठीक है, और उसके बाद फिर कश्मीर कैसे आया, तो ये तो तीन है वैसे। तो उसके बाद फिर हम ये देखते हैं कि यहाँ पे फिर स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट लेके आते हैं हम। लेकिन स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट भारत पूरा बन गया मस्त। अभी स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन, स्टेट को रीऑर्गेनाइज करना था ना। देखिए भारत को एक तो किया सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, लेकिन उसके बाद फर्दर एकीकरण जो है वो जवाहरलाल नेहरू ने किया, ठीक है। अब सरदार वल्लभ भाई पटेल का 1950 में देहांत हो गया, 15 दिसंबर 1950 में देहांत हो गया। कहा जाता है कि गांधी जी की मौत से वो इतना ज्यादा दुखी थे, इतना ज्यादा शॉक्ड थे, और और भी हेल्थ इश्यूज भी बहुत ज्यादा थे, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल का देहांत हो गया। और समय सरदार वल्लभ भाई पटेल के जो बच्चे थे उनका ख्याल रखा जवाहरलाल नेहरू ने। जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, सरदार वल्लभ भाई पटेल तो बहुत अच्छे दोस्त थे, ठीक है ना। तो ये हिसाब किताब था। इसी दौरान हमारी कंस्टिट्यूएंट असेंबली जो है वो बनाई गई। याद रखिएगा दोस्तों, मैं इसको हिस्ट्री के हिसाब से बना रहा हूं, इतिहास के हिसाब से बना रहा हूं, बाकी इन सब पे मैंने कोर्स में आप सब लेक्चर हैं UPSC का जिन्होंने कोर्स लिया उसमें सब कुछ है, ठीक है।
तो कंस्टिट्यूएंट असेंबली जो है उस समय बनाई गई। 26 नवंबर 26 नवंबर 1949 को हमारा संविधान जो है वो एडॉप्ट किया जाता है। साढ़े सात हजार से ज्यादा अमेंडमेंट हुए और ये जो सात मेंबर कमेटी थी फाइनली ड्राफ्टिंग कमेटी जिसके हेड थे बी आर अंबेडकर, तो 26 नवंबर जो है 26 नवंबर 1949 को हम ये देखते हैं कि इस कमेटी मतलब ये जो हमारा संविधान वो अडॉप्ट किया जाता है और 26 जनवरी 1950 में इसको लागू किया जाता है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद पहले राष्ट्रपति बनते हैं। सोशलिस्ट सेक्युलर इंटीग्रिटी, ये फोर्टी सेकंड कॉन्स्टिट्यूशन, ये तो प्रीएम्बल में खैर ऐड किए गए 1976 में। तो इंडो पाकिस्तान वॉर आपको पता ही है कि वही चीज है कि ये सबसे पहला वॉर था, ठीक है, 1947-48, ये प्रिंसली स्टेट ऑफ कश्मीर के लिए लड़ा गया। वही चीज है कि जैसे ही कश्मीर राजा हरि सिंह डिसाइड नहीं कर पाए, इधर पाकिस्तान ने जो है वो कश्मीर को इन्वेड किया, लेकिन वही पाकिस्तान फिर भारत जो है वो पीछे ढकेलता रहा, ढकेलता रहा, ढकेलता रहा और अल्टीमेटली हम देखते हैं कि वो फिर यूनाइटेड नेशंस में ही मामला गया। तो अब हम ये देखते हैं कि भाई भारत में होने थे इलेक्शंस, ठीक है। तो पहले इलेक्शंस होते हैं 1952। आपको पता है ये इलेक्शंस जो हैं वो 70 से ज्यादा फेजेस में हुए थे। ये इलेक्शंस बहुत फेजेस में हुए थे। उस समय हमारी, हमारी पॉपुलेशन थी लगभग 36 करोड़ के आसपास और ये बहुत ज्यादा मुश्किल था कि भाई इतने लोग वोट कैसे देंगे। उस समय यूरोप में भी औरतों को वोट करने का राइट नहीं था, लेकिन भारत ने वोट करने का राइट दिया। आपको पता है कि उस समय के पॉलिटिशियंस का यह कहना था कि भारत टूट जाएगा, इतना बड़ा देश, पैसे नहीं है, साइंस नहीं है, इकोनॉमी नहीं है। जब ब्रिटिशर छोड़ के गए तो कुछ भी देके हमको नहीं गए, जीडीपी नेगेटिव में, तो ये देश चल ही ही नहीं सकता। और इलेक्शंस करोगे कैसे? हमारे फर्स्ट इलेक्शन कमिश्नर लिख लीजिएगा, सुकुमार सेन ने कमाल का काम किया भाई। तो पूरी लिस्ट बनाई दोस्तों, और इसीलिए 70 से ऊपर फेजेस लगे थे, बहुत सारे फेजेस में इलेक्शंस हुए थे, ठीक है। और यहां पे इंडियन नेशनल कांग्रेस ही जीत के आएगी डेफिनेटली भाई। लेकिन आपको बता दूं कि india, इंडियन नेशनल कांग्रेस को वोट खाली 45% के करीब मिले थे, लेकिन हमारे first past the post system है। अब ये first past the post system क्या होता है? जैसे मान लीजिए 10 लोग खड़े हैं, ठीक है, अब मान लीजिए 10 लोग हैं तो 9 लोगों को 10-10 वोट मिले, लेकिन एक को 11 वोट मिल गए तो 11 वाला जीतेगा। यानी कि वोटिंग परसेंटेज तो सबका बराबर ही है ना, लगभग एक इंसान का 1% से ज्यादा है, लेकिन स्टिल ये इंसान जीतेगा। तो भारत में इस हिसाब, ये चीज का हिसाब किताब चलता है। तो प्रियम्बल के हिसाब से भाई हम एक sovereign socialist secular democratic republic थे, और डेमोक्रेसी का मतलब ये है कि फेयर एंड फ्री इलेक्शंस आपको करवाने ही पड़ेंगे। तो 1951 1952 से लेकर 25 अक्टूबर, मतलब 25 अक्टूबर, ये काफी समय तक चला था भाई, मैं आपको यहां पे दिखाता हूं। 25 अक्टूबर से लेकर पूरा 21 फेब 1952 तक चला। 1951, 25 अक्टूबर 1951 से लेकर 21 फरवरी 1952 तक। हमारी लीडरशिप इतने बेहतरीन थी उस समय, आप समझिए कि जो हमारी लीडरशिप थी वो कमाल की थी। इसी वजह से भारत सरवाइव किया और भारत ने बहुत तेजी से डेवलपमेंट किया। उस समय भारत जितना डेवलपमेंट कोई और देश कर ही नहीं रहा था, इतने बेहतरीन लीडर थे भाई। देखिए विपक्ष में मतभेद रहते थे, लेकिन उसके बावजूद आप समझिए कि किसी की हिम्मत नहीं थी कि भारत की प्रोग्रेस को रोक दे। हर कोई भारत के लिए काम कर रहा था। तो इलेक्शंस होते हैं दोस्तों, और उसके बाद फिर डेफिनेटली इंडियन नेशनल कांग्रेस ने जीता ये इलेक्शन। देखिए 1952, 57 और 62, ये तीन इलेक्शंस जो हैं उसमें दबदबा कांग्रेस का रहा। हालांकि उड़ीसा और कुछ साउथ के स्टेट्स में कांग्रेस की सरकार नहीं आ पाई, तो उस समय राज्य और केंद्र के मतलब एक ही इलेक्शंस थे, ठीक है। तो चैलेंजेस बहुत ज्यादा थे कि भाई पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट तो है, लेकिन प्रॉब्लम ये है हमारी उस समय संविधान, आप उस समय के हिसाब से सोचिए, आप समझिए कि उस एरा में आप जी, जी रहे हो, तो कैसे यहां पे सरकार को चुना जाए। तो यहां पे इलेक्शन कमीशन आर्टिकल 324 से लेकर 326 एक इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी थी। और बड़ी बात यह थी, सबसे दिक्कत की बात यह थी कि 85% जो हमारी पॉपुलेशन है, 100 में से 85 लोग पढ़ लिख नहीं सकते थे। तो भाई अब बात यह थी कि इनको कैसे वोटिंग कराई जाए, क्योंकि उस पर तो नाम लिखा होगा पार्टियों का। तो फिर चुनाव चिन्ह का हम ये देखते हैं कि कंसेप्ट आया, और उस समय 21 साल थी वोट करने की एज। अच्छा, मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि कौन से अमेंडमेंट में 21 साल से 18 साल एज जो है वो की गई थी, और उस समय कौन से प्रधानमंत्री थे, ठीक है। तो 21 साल उस समय जो है वो एज थी वोटिंग करने की, और चुनाव चिन्ह का जो है वो हमें देखते हैं कि उस समय ये कंसेप्ट जो है वो सामने आया। अब उस समय 489 मेंबर्स थे, ठीक है, 489 मेंबर्स थे, तो इन पे चुनाव होने थे, लोकसभा के चुनाव होने थे। 401 कंस्टिट्यूएंसीज थी, ठीक है, और 401 कंस्टिट्यूएंसीज पे चुनाव हुए। इंडियन नेशनल कांग्रेस ने 364 सीटें जीती, 364। जवाहरलाल नेहरू देश के पहले प्रधानमंत्री बने। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ india, कमाल की बात है, सीपीआई को 16 सीटें मिली, 3.29% वोट्स मिले। टोटल तिरपन पॉलिटिकल पार्टीज ने, ये सब लिखते जाइए, इसमें पार्ट लिया था, और 1874 कैंडिडेट्स थे, 1874 कैंडिडेट्स 489 सीट्स के लिए। तो ये हिसाब किताब रहा।
अब और भी बहुत सारी पार्टीज थी, किसान मजदूर प्रजा परिषद जो कि आचार्य कृपलानी की पार्टी थी, फिर सोशलिस्ट पार्टी राम मनोहर लोहिया की जो कि अभी सपा बनी, समाजवादी पार्टी बनी नहीं मतलब, फिर जयप्रकाश नारायण की पार्टी, ये सारी पार्टी जो थी और कम्युनिस्ट पार्टी, ये सबने इलेक्शंस लड़े। तो पहले लोकसभा इलेक्शंस हुए 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन में और कांग्रेस को तीन सौ चौंसठ सीटें मिली। और भाई उसके बाद तो फिर इंडियन नेशनल कांग्रेस को जब आ, सीटें मिली तो फिर कमाली हो गया। फिर उसके बाद पहली लोकसभा जो है वो चार साल में ही डिसॉल्व हुई, मतलब चार अप्रैल 1957, मतलब सॉरी चार साल कह रहा हूं कि पांच साल में डिसॉल्व हुई, कि मतलब पूरी चली। सत्रह अप्रैल सेवनटीन अप्रैल 1952 में हम ये देखते हैं कि इलेक्शन हुए और फिर अगले इलेक्शन जो है वो चार अप्रैल 1957, तो पूरा प्रॉपर पांच साल का टेन्योर जो है वो शुरू किया गया। और तेरह मई, सत्रह अप्रैल को रिजल्ट आया और तेरह मई 1952 को लोकसभा ने first session of the Lok Sabha उसने काम करना शुरू किया। अब दोस्तों आप लिख लीजिए, मैं चाहता हूं कि आप लिखें, ठीक है, लिखने से याद अच्छे हो सक, होता हो जाता है। उस समय नेहरू की कैबिनेट कौन थी ये अक्सर पूछ लिया जाता है। तो देखिए प्राइम मिनिस्टर कौन थे? Jawaharlal Nehru. Deputy prime minister और होम मिनिस्टर कौन थे? Sardar Vallabh Bhai Patel. Then ministry of home affairs and state C Rajagopalachari. Ministry of finance, finance minister कौन थे? सी डी देशमुख, ठीक है, सी डी देशमुख जो कि फिर गवर्नर भी बने आरबीआई के। मिनिस्टर ऑफ लॉ कौन थे उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ बावन तक? बी आर अंबेडकर, जिन्होंने हमारा कानून बनाया, B R Ambedkar. Ministry of defence कौन थे? बलदेव सिंह। लिखते जाइए, मिनिस्टर ऑफ डिफेंस कौन थे? मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, ये सब फर्स्ट मिनिस्टर्स थे, याद रखिएगा, first education minister, first law minister. Minister of education कौन थे? Maulana Abul Kalam Azad. Minister of food and agriculture कौन थे? Doctor Rajendra Prasad. Minister of industries and supplies कौन थे? श्याम प्रसाद मुखर्जी। अब यहां पे बहुत बड़ी बात है, ठीक है, श्याम प्रसाद मुखर्जी ने जनसंघ बनाया था, भारतीय जनसंघ जो आज भारतीय जनता पार्टी है। नेहरू की जो कैबिनेट थी ना वो बहुत वाइड थी। नेहरू नेहरू एक उदारवादी नेता थे, एक लिबरल पॉलिटिशियन थे जवाहरलाल नेहरू। तो ये लिबरल पॉलिटिशियन, ये जो उद, उदारवादी थे, नेहरू ने हर किसी को अपनी कैबिनेट में लाया। वो एक राइटिस्ट को भी लेके आए, लेफ्टिस्ट को भी लेके आए, तो सारी पार्टी के नुमाइंदे जो है हमें देखते हैं कि नेहरू के साथ आ गए, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी बात है। तो श्याम प्रसाद मुखर्जी भी नेहरू के साथ आए। देन मिनिस्टर ऑफ कॉमर्स कौन थे? C M Bhabha, Kunwarji Hormusji Bhabha. Minister of labour कौन थे? Jagjivan Ram. Minister of health Amrit Kaur. Minister of communications Rafi Ahmed Kidwai, ठीक है।
तो ये हिसाब किताब रहा। उस, उसके बाद फिर 1957 में इलेक्शंस होते हैं, फिर नाइनटीन, अभी हम नेहरू पे आएंगे, फिर 1957 में इलेक्शंस होते हैं। इस बार फिर से भाई सीटें जो है वो इंडियन नेशनल कांग्रेस ने जीती। इस बार चार सौ चौरानवे सीटों पे चुनाव हुए और 371 सीटें जीती। इस बार सीटें जो है वो ज्यादा रही, ठीक है। फिर 1962 में इलेक्शंस हुए और अगेन हम ये देखते हैं कि फिर से 361 सीटें जीती, ठीक है, चार सौ चौरानवे में से, और 45% वोट लिए। तो ये सीटों का हिसाब किताब था कि इंडियन नेशनल कांग्रेस ने कितनी सीटें जीती, तो यही हिसाब किताब रहा। अब उसके बाद फिर इलेक्शंस तो हो गए। इसी दौरान जवाहरलाल नेहरू ने एक के बाद एक प्रोग्राम्स जो है वो शुरू किए। देखिए उस समय बड़े-बड़े लीडर्स जा चुके थे, अब नए लीडर्स जो हैं वो आए। इसी दौरान और मुश्किलात तो ज्यादा थी ही, क्योंकि देखिए यहां पे देखिए जो जवाहरलाल नेहरू थे definitely he did awesome job. मतलब आप समझिए कि स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट जवाहरलाल नेहरू जो है वो लेके आए, फिर 16 राज्यों में बांटा गया, मतलब 4 पार्ट से फिर हटा के 16 राज्यों में, और उसके बाद फिर राज्यों की जो आ, हमें देखते हैं कि मतलब ये जो जर्नी है वो शुरू हो गई, ठीक है। तो स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट की डिटेल्स आपको पता ही है दोस्तों, मैंने ये पॉलिटी में कवर की है, वैसे मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। 1956 का, 1956 का state reorganisation act, boundaries decide करने के लिए ये एक्ट आया था। और उसके बाद वही है कि सेवेंथ अमेंडमेंट हुआ था 1956 में, सातवां संशोधन, part 1 of the constitution of India article 3, और इसके तहत राज्यों का बंटवारा हुआ। लिंग्विस्टिक स्टेट्स की भी मांग चली ना कि भाषाओं के आधार पर राज्यों का बंटवारा हो। भाई साउथ में बहुत ज्यादा दिक्कतें हुई, साउथ में कम्युनिस्ट की भी सरकार आई थी, रातों रात जवाहरलाल नेहरू ने सरकार को बदल दिया था, इसमें बहुत ज्यादा बवाल भी हुआ था, ठीक है ना। तो पहले part A, part B, part C, part D में हिसाब किताब था। फिर बहुत सारी कमीशंस आई, धर कमीशन आई, फजल अली कमीशन आई और जेवीपी कमेटी आई, काफी ज्यादा आई, लेकिन अल्टीमेटली यही डिसाइड हुआ कि भाई भाषाओं के आधार पे ही बंटवारा करना चाहिए। आप समझ रहे हो। तो उस समय जो है वो 16 राज्य जो है वो बनाए गए थे। पूरा north east Assam, then Bombay, then Andhra Pradesh, Mysore, Kerala, Madhya Pradesh, Orissa, Rajasthan, Uttar Pradesh. तो ये हिसाब किताब रहा था। अब जवाहरलाल नेहरू का एडमिनिस्ट्रेशन भाई कमाल था, बहुत ही शानदार। तो कम्युनिस्ट यहाँ पे चाइना में आ गए थे, लेकिन उसके बावजूद ऐसा नहीं था कि कम्युनिस्ट को दरकिनार किया गया। हालांकि जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ा दिक्कतें थोड़ी सी तो हुई। भाई 5 ईयर प्लान्स लेके आए 1952 में, बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड थे ये सोवियत ने जो 5 ईयर प्लान्स लाए थे, और काफ़ी दिक्कतें रही थी। इसी दौरान दोस्तों चाइना, देखिए भारत और चाइना के जो रिलेशन थे बहुत बढ़िया रहे।
शुरुआत में 1950 में कम्युनिस्ट ने चाइना को जीता, बीजिंग से लाल झंडा लहरा दिया गया और यूनाइटेड नेशंस में भाई भारत को, आपको पता ना, भारत को परमानेंट सीट जो है वो ऑर्डर की गई थी, वीटो पावर, लेकिन भारत ने इसको नकार के चाइना को बोला कि चाइना को आप ये दे दो। और इसी दौरान दोस्तों चाइना पे जब कम्युनिस्टों का कब्जा हुआ तो दिक्कत हुई और फिर तिब्बत पे भी खतरा मंडराने लगा। देखिए भारत की बाउंड्री जो है वो चाइना से लगती नहीं थी क्योंकि बीच में तिब्बत था ना, लेकिन जैसे ही कम्युनिस्टों ने चाइना पे कब्जा किया और फिर तिब्बत, मतलब एक सिविल वॉर हुआ था, ये आपको मैंने सब बताया हुआ है, और फिर तिब्बत में जब खतरा मंडराने लगा तो बहुत ज्यादा दिक्कत थी। 1954 में, 1954 में पंचशील एग्रीमेंट भी, पंचशील एकॉर्ड्स जो है वो साइन किए गए, आप समझ रहे हो। और चाइना शुरुआत से ही बोल रहा था कि तिब्बत हमारा है, तिब्बत हमारा है, इसकी में ज्यादा हस्तक्षेप ना करना। और भारत ने इसको एक्नॉलेज किया, बोला कि हाँ हाँ बिल्कुल तिब्बत तुम्हारा है, हम कुछ भी नहीं बोल रहे हैं भाई, हम कुछ बोल रहे हैं क्या। इसी दौरान नेहरू ने आईआईटीज, आईआईएम, भारत का स्पेस प्रोग्राम, भारत का एटॉमिक प्रोग्राम, ढेर सारी committees, agricultural reforms, industrial reforms, Nehru हर एक चीज लेके आए, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू। लेकिन दोस्तों फिर 1962 का ये जो वॉर था, बहुत ज्यादा दिक्कत, तो नेहरू ने सोशलिस्ट मॉडल जो है उसको एडवोकेट किया। 5 year plans was based on socialist model. 5 year plans पे मेरा पूरा का पूरा लेक्चर है, आप देखिएगा। प्राइमरी एजुकेशन, स्कूल, कॉलेजेस, ये सब बनाए यहाँ पे, आईआईटीज बनाई यहाँ पे, और उसके बाद फिर यहाँ पे इंटीग्रेटेड नेशनल इकोनॉमिक प्रोग्राम चलाए गए। इंडियन फार्मर्स को कोई भी टैक्स नहीं, मिनिमम वेज, बेनिफिट्स, सब कुछ यहाँ पे दिया। नेशनलाइजेशन, बड़ी बड़ी industries, steel, aviation, shipping, electricity, इन सब का नेशनलाइजेशन हुआ है ना। जो कॉमन लैंड्स हैं उनको सीज किया गया। एक तरफ Bharat as an industrial level आगे बढ़ रहा था और दूसरी तरफ भारत सोशलिस्ट लेवल पे भी आगे बढ़ रहा था। भूदान मूवमेंट, सर्वोदया मूवमेंट, जहां पे चाइना में बहुत ज्यादा हिंसा हो रही थी, भारत में जमींदार जमीनों को दान कर रहे थे ऐसे ही कि ले लो भाई, भारत के लिए, अच्छे भारत बनाने के लिए हम सब कुछ करेंगे, आप समझ रहे हो। तो मेजर डैम्स, इरिगेशन कैनाल्स, ये सब जवाहरलाल नेहरू ने चलाए। फिर उसके बाद स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन के बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं। अब देखिए पोट्टी श्रीरामुलु जो है, देखिए जब part A, part B, part C, part D में रीऑर्गेनाइज किया गया स्टेट्स को, तो उसमें यह था ना कि भाषाओं के आधार पर राज्यों का बंटवारा करो। तो जो कमीशंस आई उन्होंने यही बोला कि देखो भाषाओं के, शुरुआत में तो यही बोला कि भाषाओं के राज्य पर बंटवारा नहीं होना चाहिए, लेकिन अल्टीमेटली हम ये देखते हैं कि इसमें जो बंटवारा होगा वो भाषाओं के आधार पर हो। फजल अली कमीशन ये बैठाई गई थी, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये। जस्टिस फजल अली, के एम पनिकर और एच एन कुंजरू ने इन्होंने अपनी रिपोर्ट सबमिट की, जिसके स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट लाया गया। अब इसका दिक्कत यही हो गई थी दोस्तों कि नेहरू को लगता था कि भाई देखो क्या भाषाओं के आधार पे हम बंटवारा करेंगे, भारत एक बहुत बड़ा देश है, हर कोई इसको एक्सेप्ट करेगा, लेकिन ऐसा नहीं था। पोट्टी श्रीरामुलु जो है वो फास्ट अनटू डेथ पे बैठ गए और इनकी हो गई डेथ, जिसकी वजह से आंध्र प्रदेश में बहुत ज्यादा दंगे हो गए। तो आंध्र प्रदेश जो था वो भारत का पहला लिंग्विस्टिक स्टेट बना था, ठीक है ना। और उसके बाद जब स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट पास हुआ तो हम ये देखते हैं, भाई देखो वैसे कमीशन ने तो बोला था कि 14 राज्य और 5 यूनियन टेरिटरीज बनाओ, ठीक है, लेकिन 16 राज्य और फिर हम ये देखते हैं कि धीमे धीमे 3 यूनियन टेरिटरीज जो है वो बनाई गई। और उसके बाद फिर अभी अगर बात करें तो हम 28 राज्य हैं और हमारे पास 8 यूनियन टेरिटरीज हैं, ठीक है ना। तो ये हिसाब किताब रहा है। तो भाषाओं के आधार पे जो है ये आप देख सकते हैं, भाषाओं के आधार पे जो है वो बंटवारा हुआ, ठीक है, ये चीज है। उसके बाद फिर अलग-अलग पार्टीज बनाई गई। यहाँ पे साउथ में काफी ज्यादा प्रॉब्लम थी, स्वतंत्र पार्टी हम ये देखते हैं कि बनाई गई। बहुत सारी जो पार्टीज हैं वो जवाहरलाल नेहरू के, मतलब जवाहरलाल नेहरू से बहुत सारी पार्टी जो है ना वो अलग हो गई, है ना, कांग्रेस से अलग हो गई और उन्होंने अपनी अलग ही पार्टी बना ली। और इधर कश्मीर डिस्प्यूट जो है वो चल रहा है, ठीक है, स्वतंत्र पार्टी बनाई गई। तो यहां पे लिखा था राजगोपालाचारी ने कि भाई देखो, necessary of a right wing alternative to the Congress. Actually क्या था ना कि कांग्रेस डोमिनेटेड एरा भी बोला जाता है कि कांग्रेस ने ही डोमिनेट किया लगातार 3 इलेक्शंस। उस समय नेहरू का जो ख्याति थी वो इतनी ज्यादा थी कि कोई भारत को बिना नेहरू के देख ही नहीं सकता था। तो आप समझिए कि ये बहुत बड़ा बना कि भाई तीनों इलेक्शंस जो हैं वो इंडियन नेशनल कांग्रेस ने जीते। तो वही राजगोपालाचारी ने बोला था कि भाई देखो, सरकार को चलाने के लिए ऑपोजिशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। हम यहां पे we should not operate not privately and behind the closed door but openly and periodically through electorate. फिर उसके बाद गोल्स ऑफ स्वतंत्र पार्टी, बहुत सारी चीजें हुई, है ना। उस समय लाइसेंस राज चलता था। लाइसेंस राज आपको समझ, आपको पता क्या होता है? देखिए, भारत ने सोशलिस्ट मॉडल अपनाया, लेकिन दिक्कतें काफी ज्यादा रही। सोशलिस्ट मॉडल में यह था ना कि जैसे इंडस्ट्रीज बहुत ज्यादा बननी नहीं है। सोशलिज्म में हुआ क्या कि हम अभी तक दुनिया से जुड़े नहीं, भारत एक क्लोज्ड इकोनॉमी था, लाइसेंस राज चलता था कि सुई तक बनाने के लिए आपको सरकार से परमिशन लेनी पड़ती थी, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं ग्रोथ बहुत ज्यादा हैम्पर हुई। इसी दौरान साउथ में बहुत ज्यादा दिक्कतें हुई, लैंग्वेज को लेके बहुत ज्यादा दिक्कतें कि हिंदी लैंग्वेज होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, हिंदी को भारत की लैंग्वेज बनाओ, लेकिन साउथ में बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट हुए कि हिंदी को नहीं भाई, यहाँ पे हम भी हैं, अगर आप हिंदी, हमको हिंदी नहीं आती है तो हम कैसे बोलेंगे। तो उसके बाद अल्टीमेटली वो मामला अभी तक अटका हुआ है। और 1965 में फिर यही डिसाइड हुआ कि हिंदी, इंग्लिश और रीजनल लैंग्वेज ही जो है वो लैंग्वेज रहेगी। तो साउथ में अलग ही हिसाब किताब चल रहा था। यहाँ पे सी एन अन्नादुरई ने अपनी द्रविड़ मुनेत्र कज़गम डी एम के पार्टी बना ली। फिर आपको पता ही है, फिर देखिए तमिलनाडु की पॉलिटिक्स में भी मैंने सबकी बायोग्राफी, सी एन अन्नादुरई की भी बायोग्राफी मैंने कवर की है, जयललिता की भी बायोग्राफी कवर की है।
तो उसके बाद नाइनटीन फिफ्टी सिक्सटीज में हम ये देखते हैं कि राजगोपालाचारी और अन्नादुरई जो है वो एकदम क्लोज आ गए और उसके बाद स्वतंत्र पार्टी से दोनों ने अलायंस किया। उन्नीस सौ बासठ में मद्रास लेजिस्लेटिव इलेक्शंस हुए। देखिए वैसे तो अभी तक कांग्रेस जो है वो हर जगह जीती रही थी, 1962 में कहीं हार रही ही नहीं थी, लेकिन इस इलेक्शन में जो मद्रास लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शन हुए थे यहाँ पे कांग्रेस को हार का सामना करना पड़ा। ऐसा हिसाब किताब। तो भाई फिर तो बहुत ज्यादा दिमाग खराब हुआ कि यार ये कैसे हो गया, ऐसा तो नहीं होना चाहिए था। बट एनीवे चीजें आगे बढ़ती हैं। फिर फॉरेन पॉलिसी की अगर बात करें तो देखिए नेहरू की जो सीधा पॉलिसी थी वो थी नॉन अलाइन मूवमेंट की। उस समय कोल्ड वॉर, कोल्ड एरा जो है वो शुरू हो चुका था। एक तरफ सोवियत, दूसरी तरफ अमेरिका, तो भारत किसकी तरफ जाए? भारत ने बोला कि भाई देखो हम ना ही आपकी तरफ जाएंगे, ना ही हम मतलब अमेरिका की तरफ जाएंगे, ना ही सोवियत की तरफ जाएंगे। नॉन अलाइन मूवमेंट की शुरुआत हुई। इंडोनेशिया, आपका भारत, देन आपका इजिप्ट, आपका यूगोस्लाविया। तो ये पांच फाउंडिंग मेंबर्स थे basically, Joseph Broz Tito, Jawaharlal Nehru, Gamal Abdel Nasser, Ghana के प्रेसिडेंट निक्रोमा और इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट सुकर्णो। तो इन्होंने नॉन अलाइन मूवमेंट की, भाई तीसरा वर्ल्ड हम बनाएंगे, ना ही हम अमेरिका के साथ हैं, ना ही हम यहाँ पे सोवियत के साथ हैं। इसी दौरान दोस्तों स्विस क्राइसिस भी होती है 1956 में। तो ये तो खैर ये सब मैंने आपको बताया है। फिर यही चीजें आगे बढ़ती रही, काफी कुछ हुआ दोस्तों। अगर वर्ल्ड लेवल पे बात करें 1950 से लेकर 60s तक तो काफी कुछ हुआ। यहाँ पे पैलेस्टीन का पार्टिसिपेशन हुआ, फिर उसके बाद इन्वेजन हुआ यहाँ पे इसराइल द्वारा, इसराइल बन गया। 1948 में पहला अरब इजरायली वॉर होता है। लेकिन ये वाला जो दिक्कत थी चाइनीज कंट्रोल ओवर तिब्बत, इसी ने ही हम ये देखते हैं कि वॉर को जन्म दिया। देखिए बाउंड्री डिस्प्यूट तो थे ही भारत के चाइना से, याद रखिएगा कि इसकी जो पीपीटी है 1962 1965 वॉर की, मैं आपको अगले लेक्चर में दे दूंगा, मतलब पीपीटी या pdf जो है उसको प्रोवाइड करा दूंगा। तो ये बाउंड्री डिस्प्यूट थे और ये बहुत समय से थे ब्रिटिश और चाइनीज एम्पायर के टाइम, लेकिन उस समय ब्रिटिश का डोमिनियन था, ब्रिटिश डोमिनेट करता था, तो चाइना कुछ बोल नहीं पाया। लेकिन 1956 में कुछ ऐसा हुआ जिसने भारत ने कभी सोचा नहीं था। हिंदी चीनी भाई भाई का ये नारा दिया गया। माओ जेडोंग राष्ट्रपति जू एनलाई जो थे वो प्रीमियर थे, चाइना में प्राइम मिनिस्टर को प्रीमियर बोला जाता है। तो चाइना ने क्या किया, इधर पंचशील एग्रीमेंट साइन कर रहे हैं, इधर भारत और चीन को समिट पे समिट कर रहे हैं। 1956 में, 1956 में चाइना ने एक रोड बना ली जिंजियांग टू तिब्बत।
अब उस समय तक तिब्बत को पूरी तरीके से कंट्रोल नहीं किया था और ये अक्साई चिन से होते हुए जाती थी, जो कि भारत का एरिया था। हालांकि भारत का कभी कंट्रोल नहीं रहा अक्साई चिन पे, लेकिन टेक्निकली ये था भारत का एरिया। इसी दौरान 1959 में तिब्बत में अपराइजिंग होती है और चाइनीज मिलिट्री ने उसको पूरी तरीके से क्रश कर दिया और बहुत ज्यादा यातनाएं दी, वहां पे लोगों को टॉर्चर किया, जेल में डाला। 1959 में दलाई लामा भाग के भारत आ गए। तो अब यहां भारत क्या कह रहा था, जू इनलाई 1960 में इस पूरे प्रकरण, जू इनलाई की भी बायोग्राफी मैंने रिव्यू की है, सब कुछ पूरे प्रकरण के बारे में मैंने बहुत अच्छे से बताया है। 1960 में जू इनलाई ने यह बोला कि भाई देखो, भारत को स्टेटस को जैसा यथास्थिति का पालन करना चाहिए, मतलब अक्साई चिन और नीफा india को दे दे, NEFA North East Frontier Agency जो कि आज अरुणाचल प्रदेश है। नेहरू ने बोला पागल आगल हो गया क्या ये, हमसे हमारे एरिया मांग रहा है। आज भी अरुणाचल प्रदेश को चाइना साउथ तिब्बत बोलता। अभी देखा ना कि चाइना ने 16 वहां के रीजन्स के मैप मतलब नाम रख दिया, वहां पे नदियों का नाम रख दिया, अभी ये अभी की न्यूज थी। तो नेहरू ने पूरी तरीके से रिजेक्ट किया। नेहरू का यह बोलना था कि भाई आप रोड अक्साई चीन से रोड कैसे बना सकते हो। पहली बात तो यह है कि आप जो हमसे ये बोल रहे हो कि हमको नीफा दे दो अरुणाचल प्रदेश, हमको अक्साई चिन दे दो, वो तो हमारा एरिया, हम आपको कैसे दे दें। दूसरी चीज, आपने रोड बना ली पूरी की पूरी। 1959 में तिब्बत में आपने ऐसे आक्रमण किया। अच्छा, अमेरिका जो है, क्योंकि कम्युनिस्ट है चाइना और अमेरिका एक कैपिटलिस्ट कंट्री, तो अमेरिका वैसे ही बहुत बोल रहा था और भारत के ऊपर प्रेशर बना रहा था कि आप चाइना के खिलाफ कार्रवाई करो, लेकिन भारत ने बोला मैं क्यों करूं, कोई रीजन ही नहीं ना कार्रवाई करने का। लेकिन और बल्कि तिब्बत में बहुत ज्यादा दिक्कतें थी, चाइना ने तिब्बत को अपने कब्जे में ले लिया था और भारत की बाउंड्री अब तिब्बत से लगने लगी थी, मतलब चाइना से लगने लगी थी, तो चीजें हाथ से निकलती जा रही थी। लेकिन नेहरू ने यह बोला, नेहरू ने इसको रिजेक्ट किया कि नहीं, हम चाइना की डिमांड को नकारते हैं। अच्छा, चाइना इसलिए गुस्सा था कि तुमने दलाई लामा को कैसे शरण दे दी, तिब्बत हमारा है और अब ये हमारा मुद्दा है, ये इंटरनल मैटर है। तो 1959 से लेकर 61 तक लगातार दो साल तक काफी स्कर्मिशेस हुई इंडियन और चाइनीज के बीच में, जो सोल्जर्स थे। इसी दौरान एक बहुत बड़ा डिजास्ट्रस ऐसा डिसीजन लिया गया यहां पे नेहरू द्वारा, जिसने इस युद्ध को, मतलब हम ये देखते हैं कि युद्ध को बढ़ावा दिया, वो था फॉरवर्ड पॉलिसी। फॉरवर्ड पॉलिसी 1960। उस समय डिफेंस मिनिस्टर वी के कृष्ण मेनन, जो कि एक बहुत ही मतलब बहुत ज्यादा इनके ऊपर आरोप लगाया जाता है और बहुत ही एक आ, डिजास्टर डिफेंस मिनिस्टर है, क्योंकि इनकी वजह से भारत हार गया ये युद्ध। भारत 1962 वॉर को जीत सकता था क्योंकि भारत के पास एयरफोर्स उच्च कोटि की, चाइना के पास हथियार इतने अच्छे नहीं थे, भारत के पास हथियार बढ़िया थे, भारत की नेवी बहुत बढ़िया थी, लेकिन नेवी और एयरफोर्स को अटैक करने का मौका ही नहीं मिला, कुछ नहीं मिला। यहां पे भारत के सैनिकों ने ही सब कुछ किया, तो एक तरीके से कोऑर्डिनेटेड एफर्ट नहीं था। और 1962 के बाद ये भारत को पता चला, जब हमने चाइना से हारे हम, तब हमको ये पता चला कि भारत को अपनी आर्मी को रीऑर्गेनाइज करना पड़ेगा। और कहते हैं कि इसके दो साल बाद ही नेहरू का देहांत हो गया, और इसका रीजन, इसकी वजह यही वॉर से हार थी, क्योंकि बहुत ज्यादा इस समय नेहरू की, ये एक बहुत बड़ा दाग है नेहरू के ऊपर। फॉरवर्ड पॉलिसी 1960 में नेहरू ने यह बोला कि जो मैकमेहन लाइन और जो अक्साई चिन वाला एरिया है, यहां पे जो भी पोस्ट खाली पड़ी है वो ऑक्यूपाई करो, इंडियन सोल्जर से ये बोला। तो अब अगर आप बात बताइए कि ये पोस्ट बना रहे हैं, ठीक है, चौकियां बनाई जा रही हैं, यहाँ पे मिलिट्री चौकियां बनाई जा रही हैं, तो चाइना को अच्छा लगेगा ये? चाइना को तो अच्छा, चाइना तो बोलेगा कि भारत एग्रेसिव हो रहा है, भारत आगे बढ़ रहा है। तो बस चाइना ने 20 अक्टूबर 1961 को युद्ध का आह्वान कर दिया और ये लगभग एक महीने तक चला, 21 नवंबर 1962 तो तक चला। चाइना नीफा और तवांग तक आ गए थे। चार दिन के अंदर अंदर चाइना पूरा जो अरुणाचल प्रदेश है ना, उस पर कब्जा कर लिया था और काफी दिक्कत हुई थी। फिर उसके बाद वॉर खत्म होता है, तीन हफ्ते तक नेगोशिएशन चलता है। अक्साई चिन जो है वो हमारे हाथ से चला गया, बाकी नीफा तो खैर अरुणाचल प्रदेश तो हमारा था ही, तो ये दिक्कतें रही, ठीक है। इधर इंडो, इधर वॉर होता है, मतलब हम ये देखते हैं इंडो चाइना वॉर, और भारत हार गया। तो अब ये मनोबल बहुत ज्यादा नीचे गिरा। हालांकि हमारी आर्मी ने उस समय बहुत ही तगड़े से वो किया और बोला कि आप रीऑर्गेनाइज करेंगे। उसके बाद इंडियन आर्मी बहुत बहुत ज्यादा ताकतवर हो गई। इसी दौरान दोस्तों हम ये देखते हैं कि जवाहरलाल नेहरू का देहांत हो गया, ठीक है। जवाहरलाल नेहरू के देहांत, ये it was a very very crucial point. जब जवाहरलाल नेहरू का देहांत हुआ तो कहते हैं कि इतना ज्यादा झटका लगा था और भी बहुत सारे रीजन थे। खैर जवाहरलाल नेहरू की एज भी काफी ज्यादा हो गई थी। तो जवाहरलाल नेहरू की जो डेथ हुई, it was a very big disaster for us. 27 मई 1964 को जवाहरलाल नेहरू स्वर्ग सिधार गए। अब बात यह थी कि अभी तक तो जवाहरलाल नेहरू थे, अभी तक सबसे लंबे समय तक प्राइम मिनिस्टर हैं जवाहरलाल नेहरू। अब कौन प्राइम मिनिस्टर बनेगा, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होगी। उस समय के कामराज, के कामराज तमिलनाडु में थे भाई, चीफ मिनिस्टर, बहुत जबरदस्त काम कर रहे थे मद्रास में, बहुत ही शानदार। लेकिन के कामराज को भारत रत्न दिया गया, उनसे बेहतरीन पॉलिटिशियन दोस्तों आज तक नहीं आया होगा, one of the best politician. K Kamaraj को बुलाया गया, के कामराज को बुलाया गया और वो कांग्रेस के अध्यक्ष बनाया गया, कांग्रेस के अध्यक्ष बनाया गया। और के कामराज को किंग मेकर भी बोला जाता है, इन पे भी मैंने बायोग्राफी की है, ठीक है। तो हम ये देखते हैं कि सवाल ये था कि अब किसको प्रधानमंत्री बनाया जाए। तो प्रधानमंत्री की जो ये पूरी आ, मतलब क्या कहते हैं कि ये रेस थी, इसमें काफी लोग जो थे वो शामिल थे, दो तीन नाम सामने आ रहे थे। गुलजारी लाल नंदा को भी एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर, जब तक कोई प्राइम मिनिस्टर नहीं चुन के आ रहा है तब तक गुलजारी लाल नंदा को एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर बनाया गया। गुलजारी लाल नंदा बहुत ही बहुत ही ईमानदार इंसान थे और कमाल के पॉलिटिशियन थे। ये बात अलग है कि इतिहास में उनका इतना ज्यादा नाम नहीं हुआ, लेकिन बहुत ईमानदारी में उनके कसीदे पढ़े जाते थे। तो एक तो गुलजारी लाल नंदा हो गए, दूसरे हो गए आपके लाल बहादुर शास्त्री। लाल बहादुर शास्त्री को प्राइम मिनिस्टर बनाए। तीसरी इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी का उस समय पॉलिटिक्स में आने का कोई ऐसा खास मन नहीं था, हालांकि मिनिस्टर तो ये बनाई गई थी, लेकिन इनका यही था कि ये मतलब पॉलिटिक्स छोड़ के ब्रिटेन चली जाएं। और चौथे थे मोरारजी देसाई। मोरारजी देसाई का पलड़ा बहुत ज्यादा भारी था। मोरारजी देसाई एक सिविल सर्वेंट रहे थे भाई, मिनिस्टर रहे थे, बहुत ही जबरदस्त इनका जो था वो स्टेचर था। और मोरारजी देसाई मतलब समझिए कि बड़े वक्त से ट्राई कर रहे थे कि एक बार तो प्रधानमंत्री हमको बनना ही है। तो ये चार लोगों में रेस थी, लेकिन ये रेस किसने जीती? के कामराज ने जिसके ऊपर हाथ रख दिया वही तो जीतेगा। और वो कौन था? वो था हमारे अगले प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री। ठीक है, गुलजारी लाल नंदा जो हैं वो तेरह दिन के लिए हम ये देखते हैं कि प्रधानमंत्री बनाए गए थे, इंटरिम प्राइम मिनिस्टर बनाए गए थे। लेकिन उसके बाद लाल बहादुर शास्त्री को 1965 में प्राइम मिनिस्टर बनाया जाता है। उस समय भारत उबर रहा था और कमाल के नेता थे लाल बहादुर शास्त्री की किताब का मैंने रिव्यू किया है, इनसे ज्यादा ईमानदार नेता ना तो आया है ना आया होगा, आप समझ लीजिए, बहुत ईमानदार थे। अब हम ये देखते हैं कि इसी दौरान अभी तक क्या ना लाल बहादुर शास्त्री को बहुत ही स्ट्रांग पॉलिटिशियन के रूप में नहीं माना जाता था, ठीक है, लेकिन स्ट्रांग पॉलिटिशियन जब 1965 वॉर हुआ, 1965 का इंडो पाकिस्तानी वॉर हुआ, इसके बाद गुलजार ये लाल बहादुर शास्त्री का जो कद था वो बहुत ऊपर चला गया। तो यहां पे देखिए, अब देखिए पाकिस्तान को यह लगा कि भाई बहुत बढ़िया मौका है, है ना। कच्छ स्कर्मिशेज होती थी, कच्छ वाला जो एरिया है ना यहाँ पे दिक्कतें रहती थी। तो पाकिस्तान को लगा, मतलब भारत ने यह बोला था कि चलो हम बैठ के बात कर लेते, तो भारत को यह लगा, पाकिस्तान को यह लगा कि भारत इस पे बैठ के बात कर रहा है, तो यानी कि जितने भी डिस्प्यूटेड एरियाज हैं जैसे कश्मीर वाला, तो भारत उस पर भी बैठ के बात करेगा। तो पाकिस्तान थोड़ा सा घमंड में आ गया। उस समय अयूब खान जो थे, पाकिस्तान में डिक्टेटरशिप आ गई थी। डिक्टेटर क्या मतलब, यहाँ पे मिलिट्री रूल जो है वो चालू हो गया था, इमरजेंसी लग गई थी। तो पाकिस्तान को यह लगा कि भाई अमेरिका हमारा साथ दे रहा है, और उस समय पाकिस्तान के पास भाई उच्च कोटि के हथियार थे, सारे के सारे फाइटर जेट्स हो गया, टैंक्स हो गया, वो सब अमेरिका ने सप्लाई किए थे, है ना। तो उनको ये लगा कि एक तो भाई हमारे पास, हमारे साथ जो है वो अमेरिका का साथ है। और बिलीव it और नॉट, 1960 से 65 तक पाकिस्तान का डेवलपमेंट बहुत तेजी से हुआ, तो हम डेवलप बहुत तेजी से कर रहे हैं। फिर भारत एक युद्ध हार चुका है तो भारत ऑलरेडी कमजोर है। फिर भारत ने बातचीत करने की, जैसे कच्छ स्कर्मिशेस होती थी तो कच्छ के ऊपर बातचीत करने पे भारत मान गया। तो ये सब लगा पाकिस्तान को कि भाई भारत जो है, भारत बहुत बढ़िया तरीका है, इस समय कश्मीर को अटैक करते हैं और कश्मीर ले लेते हैं। हम अटैक करेंगे, जो हाईवे जाता है मेन उसको काट देंगे, भारत टेबल पे आएगा और भारत से कश्मीर छीन लेंगे हम। तो ये ऑब्जेक्टिव थे पाकिस्तान के। दूसरा ऑब्जेक्टिव ये था कि कश्मीर के, उस समय कश्मीर में प्रॉब्लम बहुत ज्यादा थी दोस्तों, ठीक है। कश्मीर को, कश्मीर में क्या करते हैं, कश्मीर के लोगों को भारत के खिलाफ करते हैं और पूरे कश्मीर को ही कर लेते हैं ताकि कश्मीर की problem once and for all solve हो जाए। तो अगस्त 1965 में ऑपरेशन जिब्राल्टर जो है वो पाकिस्तान ने लॉन्च किया। इसमें जो कश्मीर वैली में पाकिस्तान के पैराट्रूपर्स, वो जो उतरते नहीं है, जो सोल्जर्स होते हैं पूरा वो पैराशूट बांध के, वो उतरे, इन्फिल्ट्रेशन किया। लेकिन पता है कश्मीरी लोगों ने इसको सपोर्ट ही नहीं किया, इनको पकड़ पकड़ के भारत सरकार को दे दिया। तो पूरी तरीके से ये ऑब्जेक्टिव फेल हो गया। देन सितंबर 1965 में ऑपरेशन ग्रैंड स्लैम लॉन्च होता है। अखनूर को कैप्चर करना है। पाकिस्तान एयरफोर्स ने कश्मीर को, फिर इधर कुछ एयरफील्ड्स को भी बॉम्ब करना शुरू कर दिया। उसके बाद इंडियन फोर्सेस ने पूरी तरीके से कश्मीर को, मतलब यहां पे पाकिस्तान को धूल चटाई। आपको बता दूं कि इसमें हुआ क्या था ना कि कश्मीर में ये जो पाकिस्तान की सेना है वो आगे बढ़ गई। लाल बहादुर शास्त्री ने पहली बार, पहली बार ऐसा हुआ कि लाल बहादुर शास्त्री या कोई भारत का प्रधानमंत्री ने, उसने भारत की सेना को यह आदेश दिया कि जाके पं, पंजाब होते हुए तुम पाकिस्तान के अंदर चले जाओ। भाई पंजाब थिएटर को खोल दिया गया, नया फ्रंट। इधर कश्मीर में पाकिस्तानी सेना आ रही है ना, उधर तो हमारी सेना लड़ी रही है, लेकिन पंजाब थिएटर खोल दो, यानी कि पंजाब का जो फ्रंट, पंजाब की बाउंड्री पाकिस्तान से लड़ती है ना, हमारी सेना ने पहली बार एलओसी को क्रॉस किया, मतलब लाइन को क्रॉस किया, और उसके बाद 70 किलोमीटर तक अंदर पहुंच गए। उस समय लाहौर खाली 10-15 किलोमीटर की दूरी पे था, और अगर भारत चाहता तो लाहौर तक पे कब्जा कर सकता था। आप समझ रहे हो? तो बस एक ऑर्डर की देर थी, पूरा पाकिस्तान हाथ से चला जाता और भारत का कब्जा हो जाता। इसी दौरान पाकिस्तान आर्मी ने खेमकरण को कैप्चर किया, अटैक किया, और असल उत्तर, असल उत्तर है ना, असल उत्तर, बैटल ऑफ असल उत्तर, अब्दुल हमीद का नाम सुना है आपने? अकेले दम पे जिन्होंने पाकिस्तान के सारे टैंकों को उड़ा दिया, उनकी बायोग्राफी मैंने कवर की है। तो वर्ल्ड वॉर टू के बाद भयंकर टैंक कॉन्फ्लिक्ट हमको देखने को मिली। पाकिस्तान के पास पैटर्न टैंक्स थे जो कि काफी ज्यादा सुपीरियर थे, लेकिन स्ट्रैटेजी बहुत बकवास थी, लीडरशिप एकदम बकवास थी। भारत ने, पाकिस्तान के पास सारे के सारे अमेरिकी हथियार थे, भारत ने हरा दिया। पाकिस्तान एयर एयरक्राफ्ट भी, एयरफोर्स भी सुपीरियर था, लेकिन उसके बावजूद भारत ने बुरी तरीके से हरा दिया।
तो उस समय सीज फायर जो है, सोवियत यूनियन और अमेरिका बोलता है अरे भैया कहां तुम दोनों लड़ते जा रहे हो, बैठो टेबल पे। तो हम ये देखते हैं कि सीज फायर जो है 22 सितंबर 1965 में इस वॉर को एंड किया जाता है और फिर बातचीत जो है वो शुरू होती है। अब बातचीत शुरू होती है, अभी तक आप समझिए कि दोनों ही साइड जो है वो विक्ट्री क्लेम करते हैं। पाकिस्तान बोलता हम जीते, भारत बोलता हम जीते, लेकिन इसमें नो डाउट दोस्तों जीत जो है वो भारत की हुई थी। न्यूट्रल सोर्सेज या देख लें तो पाकिस्तान की बुरी हालत हो गई थी, india का बहुत अपर हैंड नहीं, बहुत बड़ा हैंड था। अगर मान लीजिए कि ये युद्ध एक दो दिन और चलता तो पूरा पाकिस्तान चला जाता इनके हाथ से, क्योंकि इनके पास रिसोर्सेज बचे ही नहीं थे। ताशकंद एग्रीमेंट साइन होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ताशकंद एग्रीमेंट जो है वो इसी वॉर के बाद ही साइन हुआ था और उसके बाद फिर ताशकंद एग्रीमेंट 10 जनवरी उन्नीस सौ छियासठ में साइन हुआ। फिर वही है कि जो स्टेटस को था वही रहेगा और जम्मू एंड कश्मीर में जैसी स्थिति थी वही रहेगी। प्रिजनर्स ऑफ वॉर को एक्सचेंज किया गया, डिप्लोमेटिक रिलेशंस रिस्टोर किया गया और बातचीत के लिए मतलब आगे होने वाले समय में बातचीत जो है वो होती रहेगी। अब इसी दौरान दोस्तों नाइन कुछ ही हफ्ते बाद, कुछ ही हफ्ते क्या, अरे कुछ ही हफ्ते बाद मैं क्या बोल रहा हूं, लाल बहादुर शास्त्री का देहांत हो गया। अब इनकी मौत पे भी बहुत बड़ा मतलब रहस्य है। 11 जनवरी को, 10 जनवरी को ताशकंद एग्रीमेंट होता, 11 जनवरी अगले ही दिन लाल बहादुर शास्त्री का देहांत हो गया। और बहुत बड़ा विवाद है, क्या लाल बहादुर शास्त्री को मारा गया था, क्या ये मौत नेचुरल थी? तो ये बहुत बड़ी दिक्कत थी। लाल बहादुर शास्त्री जय जवान जय किसान का नारा दिया लाल बहादुर शास्त्री ने और कमाल कर दिया, लेकिन हमने बहुत ही क्रूशियल टाइम पे लीडर खो दिया। उसके बाद आती हैं इंदिरा गांधी। इसी दौरान दोस्तों 1961 में ऑपरेशन विजय, हालांकि ये मैं बताना भूल गया था, ये लॉन्च होता है। ये ऑपरेशन विजय भी आप थोड़ा सा समझ लीजिए। ऑपरेशन विजय की बात करें दोस्तों तो इसमें क्या था ना कि गोवा को, गोवा जो था उस समय पुर्तगाली कॉलोनी, और ये छोड़ने को गोवा तैयार ही नहीं थे। कह रहे थे कि भाई गोवा जो है वो पुर्तगाल की टेरिटरी में आता है। तो पुर्तगाल फिर भारत ने बोला कि रुको अभी तुमको बताते हैं। सुबह भारत की फौज गोवा गई, शाम तक गोवा हमारा हो गया। तो ये भी एक मिलिट्री ऑपरेशन था, ठीक है। तो ये हिसाब किताब रहा। ये वाला जो अक्साई चिन वाला एरिया है ना, ये चला गया इस समय चाइना के पास, ठीक है। फिर पाकिस्तान ने शसगाम वैली वाला भी एरिया जो है वो पाकिस्तान को गिफ्ट कर दिया। बट जो भी हुआ और जो भी अभी तो बहुत ज्यादा सही है। तो नेहरू की बात करें तो नेहरू, ये मैंने आपको बता ही चुका हूं, इसमें तो कोई दिक्कत है नहीं। अब दोस्तों अब कौन बने प्रधानमंत्री? तो अब इंदिरा गांधी जो है वो प्रधानमंत्री बनी। इंदिरा गांधी वाला फेज हम डिस्कस करेंगे अगले लेक्चर में, ठीक है। तो अभी हम ये लेक्चर यहीं पे ही समाप्त करते हैं, बहुत ज्यादा हम नहीं समझेंगे, मतलब एक लेक्चर में इतना ही काफी है, काफी कुछ मैंने आपको बता ही दिया है। ये लेक्चर था, अब अगला लेक्चर कल। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.